Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। भारतीय रिजर्व बैंक ने बड़ा फैसला लिया है और इस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। अगर आपका भी इस बैंक में खाता है तो अब आप अपने खाते से केवल इतने रुपए निकाल सकते हैं। जी हाँ साथियों, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने एक और बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है और अब की बार जो लाइसेंस रद्द किया गया है वह उत्तर प्रदेश के इस बैंक का किया गया है। और किस बैंक का लाइसेंस रद्द किया गया है, क्यों रद्द किया गया है, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और अगर आपका इस बैंक में खाता है तो आप कितने पैसे इस बैंक से निकाल सकते हैं, सब कुछ जानकारी हम आपको इसी वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो वीडियो को आज तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बताते हैं कि किस बैंक का लाइसेंस रद्द किया गया है। भारतीय रिजर्व बैंक ने उत्तर प्रदेश के एक बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। ग्राहक की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए केंद्रीय बैंक ने यह फैसला लिया है। आरबीआई ने यूपी के उत्तर प्रदेश के नगीना के बिजनौर के United India cooperative bank limited का बैंकिंग लाइसेंस रद्द कर दिया है। यह यूपी का सहकारी बैंक था जो उत्तर प्रदेश का नगीना जिला है, जो बिजनौर ज़िले में पड़ता है, उसमें United India cooperative limited bank का लाइसेंस रद्द कर दिया है और यह उत्तर प्रदेश का सहकारी बैंक है। क्यों रद्द किया गया है वह भी बताएंगे। भारतीय रिजर्व बैंक ने नगीना के बिजनौर के United India cooperative bank limited का लाइसेंस इसलिए रद्द किया है क्योंकि बैंक के पास पर्याप्त पूंजी और कमाई की कैपेसिटी न होने की वजह से आरबीआई ने यह फैसला लिया है। इसके लिए बैंक ने कोऑपरेटिव कमिश्नर और रजिस्ट्रार को यह आदेश दिया है। इसी के साथ आरबीआई ने एक लिक्विडेटर भी इसके लिए नियुक्त किया है, क्योंकि जो कोऑपरेटिव कमिश्नर और रजिस्ट्रार हैं उन्हें भी आदेश दिया है और इसके साथ ही एक लिक्विडेटर भी इसके लिए नियुक्त किया गया है।
अब नहीं होगी पब्लिक डीलिंग का काम। कल से यानी 19 जुलाई 2023 से यूनाइटेड इंडिया कोऑपरेटिव बैंक में कोई भी काम नहीं होगा। ये कारोबार के लिए बंद हो गया है। इस बैंक में अब ना ही पैसे जमा होंगे और ना ही इसमें से कैश निकाला जा सकता है। United India cooperative bank limited banking विनियम अधिनियम बाईस तीन ए, बाईस तीन बी, बाईस तीन सी, बाईस तीन डी और बाईस तीन ई की आवश्यकता का पालन नहीं कर पाई। इस वजह से केंद्रीय बैंक ने यह फैसला लिया है। अब ग्राहक कितने पैसे निकाल सकते हैं? इस बैंक के जो खाता धारक हैं, ग्राहक है, उनके लिए आरबीआई ने कहा है कि ये बैंक जमाकर्ताओं और ग्राहक के उपयुक्त नहीं है। बैंक अपने वित्तीय स्थिति की वजह से ग्राहक को पूरे पैसे नहीं दे सकता है। ऐसे में बैंक के ग्राहक जमाकर्ता नियमों के तहत डिपॉजिट और क्रेडिट गारंटी कॉरपोरेशन से पाँच लाख रुपए तक इसमें निकाल सकते हैं। तो साथियों, अगर आपका भी इस बैंक में खाता है तो आप पाँच लाख रुपए तक इस बैंक से निकाल सकते हैं। और क्यों लाइसेंस रद्द किया गया है, हमने आपको इस वीडियो में बता दिया है। वीडियो का आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।